इंडियन सिनेमा का एक ऐसा एक्टर जो हर बार थिएटर में आपको डिफरेंट सब्जेक्ट पे फिल्म दिखाता है। अमित सर, Amitabh Bachchan, इनका film selection out of this world. और सोचो जब डिफरेंट सब्जेक्ट के साथ एक ऐसा फेस जुड़ जाए जो खुद box office के पीछे नहीं, box office उसके पीछे भागता है, द बाहुबली prabhas. प्लस जो डायरेक्टर हैं वो नेशनल अवार्ड जीतकर इंडियन सिनेमा की one of the best film बनाकर नॉर्थ से लेकर साउथ हिस्ट्री बना चुके हैं। जब ये तीन लोग एक फिल्म में एक साथ आएंगे तो एक्सपेक्टेशंस का लेवल सबसे ऊंचा होगा, इसीलिए फिल्म बनानी पड़ेगी ऐसी जैसा सिनेमा किसी ने नहीं देखा होगा। Kalki 2898 AD finally काफी महीनों का लंबा इंतजार खत्म और फिल्म से एक ऑफिशियल अपडेट बाहर आ चुका है जिसको देखकर पूरा सोशल मीडिया पगला चुका है। इंडिया की सबसे महंगी फिल्म का टैग जब लगता है तो लोग फिल्म को जज करने में कोई कमी नहीं छोड़ना चाहते, इसीलिए हर एक अपडेट तूफान जैसी होनी चाहिए। लेकिन अभी तक फिल्म के मेकर्स हाइप के नाम पे सीरियस बिल्कुल नहीं थे, बट आज वो किया इन्होंने जिसने डायरेक्ट फिल्म को सीधा करोड़ों लोगों तक पहुंचा दिया। अमिताभ सर का कैरेक्टर एज ashwatthama रिवील हो चुका है डायरेक्ट टीवी स्क्रीन पे। जिसने नहीं देखा टेंशन ना लो, यूट्यूब पे भी जल्दी आ जाएगा। बिना किसी शक टीम kalki ने आज जो रिवील किया है वो इंडियन सिनेमा में सुनामी लेकर आने वाला है। चेस के गेम में चेक एंड मेट जैसा है ये। एक तो अमिताभ सर का पॉपुलर फेस प्लस फिल्म का डिफरेंट लेकिन रिलेटेबल सब्जेक्ट और कंटेंट क्वालिटी ऐसा जिसको देखकर लोगों के शब्द खत्म हो जाएं। सबसे बेस्ट पार्ट इस glimpse का या अमिताभ सर का यंग वाला वर्जन लगा मुझे, इसीलिए बोला जा रहा है kalki फिल्म की टेक्नोलॉजी इंडियन सिनेमा में रेवोल्यूशन होगी। यहाँ से kalki 2898 AD सच में इंडिया की सबसे बड़ी फिल्म बन सकती है क्योंकि इस कंटेंट के साथ बहुत सारी पब्लिक सच में कनेक्ट कर सकती है। अमिताभ सर के चेहरे से मास्क हट चुका है और जो अभी तक लोग कंफ्यूज थे kalki वाकई महाभारत से कनेक्टेड है या नहीं, उसका जवाब मिल गया है। इसको बोलते हैं एलिवेशन। एक नॉर्मल से डायलॉग को ऐसे इस्तेमाल करना जिससे फिल्म का हाइप सीधा हंड्रेड टाइम्स मल्टीप्लाई कर जाए। तीर निशाने पे लगा है। महाभारत के साथ फिल्म को ऑफिशियली कनेक्ट करके टीम kalki ने फैन थ्योरीज की आग में घी डाल दिया है। अब ये मास नहीं क्लास सिनेमा हो गया है। जो काम ब्रह्मास्त्र ने किया था इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में एक स्पिरिचुअल माइथोलॉजिकल हिस्ट्री फिल्म को सुपर हीरो वर्जन देकर पब्लिक के होश उड़ा दिए थे। अब उसी प्रोसेस का नेक्स्ट स्टेप kalki 2898 AD लेकर आई है। महाभारत की कहानी को एक मॉडर्न वर्जन देकर लोगों को रिलीजन के साथ जोड़ना। मान गए सर। हाँ, तो आज का जो कंटेंट रिलीज हुआ है फिल्म से उसके विजुअल जबरदस्त लग रहे हैं। kalki एक मेगा बजट प्रोजेक्ट है और ये Video उसका सबसे बड़ा प्रूफ होगा। और जितने कमाल के विजुअल्स डाले हैं उसके टक्कर का ही ऑडियो भी क्रिएट किया है। स्पेशली फिल्म का बैकग्राउंड म्यूजिक बहुत डिफरेंट हिट करता है। अमिताभ सर का ट्रांसफॉर्मेशन फिल्म में कमाल का लग रहा है। kalki prabhas की फिल्म जरूर है लेकिन अमित सर इसका एक्स फैक्टर साबित हो सकते हैं अनडाउटेडली। पता ये चला है कि फिल्म में ashwatthama वाला कैरेक्टर एक्चुअली में अपने हीरो के गुरु होने वाले हैं। गुरु द्रोणाचार्य का बेटा इस बार खुद द्रोणा बनेगा और फिल्म में prabhas के कैरेक्टर की सुपर पावर्स को अनलॉक करके देगा, इंसान से भगवान बनने का रास्ता। और आज Video में भी साफ बोला वो इंतजार कर रहे हैं दशावतार का, माने kalki जो कलयुग में असुर कली से लोगों को आजादी दिलाएंगे। बीस सेकंड का छोटा सा क्लिप शायद काफी लोगों को इंप्रेस नहीं कर पाए, ठीक जैसा पुष्पा के साथ हुआ, लोगों ने सोचा कुछ और था और मिला कुछ और। kalki को भी पक्का क्रिटिसिज्म मिलने वाला है कंटेंट के छोटे ड्यूरेशन की वजह से, लेकिन जो समझ ना आए उसकी तारीफ या बुराई करने में जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। सिर्फ बीस सेकंड ही काफी है kalki के डायरेक्टर नाग अश्विन के विजन को समझने के लिए। उनके दिमाग में महाभारत की पूरी दुनिया क्रिएट हो चुकी है।
सोचो एक एक कैरेक्टर को इस तरह रिवील कर रहे हैं पूरी दुनिया के सामने, तो फिल्म एज टोटल जब एक साथ कनेक्ट होगी तो बॉक्स ऑफिस पे ब्लास्ट हो जाएगा भाई। मेरे हिसाब से आपको थोड़ा वेट एंड वॉच करना चाहिए फिल्म के खिलाफ कोई भी नेगेटिव जजमेंट बनाने से पहले। kalki सबसे बड़ा अचीवमेंट या ग्रेटेस्ट फेलियर हो सकती है, लेकिन जिस लेवल का एक्सपेरिमेंटल सिनेमा बन रहा है वो इंडिया को वाकई हॉलीवुड के पास ले जाएगा। वैसे बोल रहे हैं इस हफ्ते प्रमोशन कंटिन्यू रहेगा, मतलब फिल्म की टीम और भी glimpse डाल सकती है फाइनल prabhas का, जिसमें शायद रिलीज डेट भी रिवील हो जाए। फ्रेंकली जवाब देना एकदम, kalki फॉर prabhas सबसे बड़ा कमबैक साबित होगी या फिर ऐसा डिजास्टर जिसके बाद शायद कमबैक का ऑप्शन ही नहीं बचेगा। बोलो बोलो। बाकी Video में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले Video में। Take care, bye bye.